जहन दोस्तों स्वागत है डियल क्लासेस में दोस्तों देखे एस्टेट से रिलेटेड न्यूज है न्यूज में ये कह रहा है कि 708 पदों के लिए रिजल्ट में में आएगा तो अभी तो एकजाम भी नहीं हुआ है और रिजल्ट के बारे में ये पहले ही प्रकासिन कर दिया गया देखिए टोटल बात क्या है बहाली के बारे में एस्टेट की बहाली के बारे में क्या है 37,335 पत है रिक्त 24,000 हुए उतिर्न देखिए और 37,335 पत के लिए बहाली लिया गया था लेकिन अभी 24,000 ही उतिर्न किया गया है तो 24,000 किस हिसाब के उतिर्न किया गया है पूरा इसमें details दिया हुआ है दोस्तो और दिया गया है कि उर्दू संस्कित विज्ञान विसा का रिजल्ट आना बाकी है देखिए दोस्तो चैनल को सस्काइब कर लिजेगा और देखिए अफ़बाहों से बचे और इसमें पूरा एक एक बारिकी से समझाया गया हुआ है और आप लोग समझें पूरा वीडियो देखना देखने के बाद ही आपको पता चलेगा जो टोटल न्यूज क्या है कितने लोग से यह आप पहलाते हैं कि जैदा रिजल्टा दे दिया है साइन्स में कम दिया है लेकिन इसमें देखिए क्या लिखा हुआ है देखिए यहां से न्यूज है मादमिक सिक्षक पात्रता परिक्षा मने स्टी इटी 2019 के तहट 37,335 पदों पर बाहली होनी थी नौमी दसमी मादमिक के लिए 25,272 और 11,12 उच मादमिक के लिए 12,065 पद थे ठीक है कुल 37,335 पदों के लिए 3 विषय उर्दू, संस्कीत और बिज्ञान को छोर दे तो 30,155 पदों के लिए 24,599 अभ्यार्थी उतिन हुए है अभी जो फिलाल रिजल्ट दिया गया है उसमें 3 विषय छोरा गया है वो 3 विषय है यहां दिया हुआ है देखे दोस्तों दिया हुआ है कौन-कौन सा विषय छोटा हुआ है यह 3 विषय है देखे उर्दू, संस्कीत और बिज्ञान यह तीनु विषय को छोर कर जो है रिजल्ट दिया है कितना 24,599 अभ्यार्थी को पास किया गया है देखे उर्दू, संस्कीत बिज्ञान को मिला कर 708 पदो का रिजल्ट आना बांकी है जो माई के पहले हफ्ते में आएगा इसमें उर्दू के 1000, संस्कीत के 1044 और बिज्ञान को हो जाएगा आपको 5044 पद शामिल है ठीक है और कहा गया है कि बिहार बोड की माने तो 28 जनवरी 2020 की ऑनलाइन परिक्षा में 106 विद्यार्थी को परिक्षा से अलग कर दिया गया था पता ही था हंगामा हो गया था और बताया जा रहा है कि गया था अब कोट के आदेश पर इन 106 विद्यार्थियों की परिक्षा को 2 अप्रेल को ऑनलाइन ली जाएगी 2 अपरेल को ऑनलाइन ली जाएगी एश्टेट के परिक्षा इसके बाद इन 3 बिसह का रिजल्ट मय के पहले सप्ता जारि कर दिया जाएगा यह मय के पहले सप्ता में इन 3 बिसह का रिजल्ट आना है अब कर रहा है कि कोटी और अंग के अनूर buffer ही merit बनी थी देखिए कोटी और अंग के अनुरूप जितना कोटी है और जितना अंग है उसी के अनुकार मेरिट बनाई गई थी एस्टेट 2019 के लिए विशायवार रिक्टियों पर कोटी और अंग के अनुरूप ही मेरिट लिश्ट तयार किया गया था इसमें समान सरेनी के अब्यार्थी का 50% अंक पर समान सरेनी जो है उसका 50% लिया गया था और अनुसूचित जाती अत्यांत पिछरावर पिछरावर और दिव्यां के लिए 45% अंक लाना जरूरी था ठीक है यह टोटल न्यूज है दोस्तो तो इसके जो है पूरा समझा दिया गया जो कैसे क्या जितना सीड़ था उतना ही रिजल्ट आया हुआ है यह आप लोग आप मामें नहीं फरे ठीक है दोस्तो शेयर करना नहीं बुलिएगा और जो है लाइक सेस्क्राब कमेंट करना नह नहीं भूलिएगा ताक कि हमें भी पता चले जो आप लोग को क्या समस्या नहीं है ठीक है जय हिन जय है भारत दोस्तों